सितार गंज में सफाई कर्मियों ने नगरपाली का अध्यक्ष और सफाई निरिक्षक पर जाती के नाम उत्पीडन करने का आरोप लगाया साथी उनका वेतन रोकने का आरोप भी लगाया नगरपाली का परिशद में सफाई कर्मियों नगरपाली का अध्यक्ष हरीश दुबे और सफाई निरिक्षक सौवेंद सिंग के खिलाफ जम कर विरोत प्रदशन किया सफाई कर्मियों ने नगरपाली का अध्यक्ष और सफाई निर्खशक पर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने डेली वैज सफाई कर्मी का वेतन रोका है साथी कर्मचारियों के लिए जाती सुचक शब्दों के इस्तमाल किये हैं जिससे कर्मचारियों की भावना आहत हुई देव भूमी उत्राखंट सफाई कर्मचारी संके जिला अध्यक्ष विनोत कुमार ने कहा कि इस घड़ना को हम कतई बरदाश्ट नहीं करेंगे दोशियों के खिलाब सकत कारवाई होनी चाहिए अगर निस्पक्ष जाच नहीं हुई तो हम सड़क पर उतर आएंगे और पूरे प्रदेश में विरोध प्रदेशन करेंगे यदि जाच निस्पक्ष रूप से नहीं होती है तो हमारा समाज सितानगन जी नहीं है जिले से लेकर के पूरे प्रदेश में हर एक साखा में अपना हम इसी तरीके से प्रदेशन करेंगे अगर जरौत पड़ी तो हम लोग सारे लोग रोड पर उतरेंगे क्योंकि ये हमारे समाज की पहली घटना नहीं है ये एक ऐसी घटना है जो कि आदमी अपने आपको हिटलर साही में जी रहा है आज का समाज जो है ऐसा नहीं है जो अपना सहयोग ना कर सके हम एक दूसरे के साथ आज भी बने चाहे हमारी यूनियने अलग है लेकिन समाज हमार करने के लिए तयार है क्योंकि यह उत्पीरन यहीं नहीं है हमारे करमचारी के साथ हमारे समाज के साथ इस तरीके का उत्पीरन हर जगा देखने को मिल ला है लेकिन इसमें अब समाज हमारा पीछे नहीं है अब हमारा समाज हर तरीके से डट के मुकाबला करने के लिए तयार ह जब जब इसका सोचोड होगा तब तब हम इसी तरीके से बिरोध करते रहेंगे हमें साथ वरंग में शामिल होने का अफसर देता है रबिंद्रनात टैग और युनिवर्सिटी अन्लॉकिंग पोटेंशियल आप देख रहे हैं डखल न्यूज झाल